आज हम लोग अपने second lesson में एक और question उठाएंगे UPSC 2018 GS3 में आया हुआ यह question 10 number के लिए आया था और इसमें 150 words में हमको answer करना था last session में हमने दो particular चीज़ें सीखी थी जो मैं आज revise करवाऊंगा और उसके साथ ही दो और नई चीज़ें बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखनी है before you start practicing your answers तो हमारे पास 4 चीज़ें हो जाएंगी इसी तरह से हम कुछ और चीज़ें add करेंगे and we will try and create a standard procedure to write every answer in our examination यह standard procedure बहुत help करेगा हमको अच्छा और ज्यादा effective answer लिखने में आज का question किसानों के उपर है तो start करने से पहले मैं एक poem गुलजास आपकी सुनाना चाहता हूं जो इसलिए important है क्योंकि जो मैं दो नई चीज़ें बताऊंगा वो दोनों नई चीज़ें इस poem से या फिर इस तरीके से connected हैं तो उस poem को पहले मैं आपको सुनाऊंगा और फिर हम आप आज का session start करेंगे start करने से पहले अगर आपने पिछले हफते का session नहीं देखा है तो i-card पर click कर दीजे जो अभी उपर आपको दिखाई देगा और उस session को पहले देखें इस session start करने से पहले अगर उस lesson को या उस session को नहीं देखेंगे तो आपको दो चीजें जो मैंने पिछली बार भी cover करवाई थी वो नहीं समझाएंगी चलिए आज का session start करते हैं सबसे पहले मैं आपको गुलजाल साहब की वो poem सुना देता हूँ जो किसानों के उपर है ये कुछ इस तरह है जर्रा अल्लामा को कोई खबर करते के जिन खेतों से दहका को मैसर न हुई रोटी किसी ने खेत में जाकर जलाया ही नहीं गंदम के गोशों को कहीं कोई नहीं उठा ना कोई इनकलाब आया जनाजे उठ रहें गाओं गाओं से ये सब किसब जनाजें हैं किसानों के जिन्हों ने कर्स की मिट्टी चबा कर खुदखुशी कर ली इसमें किसानों के बारे में दशाया गया है कि किसानों की हालत आज हमारे देश में कितनी खराब है और इसी के उपर ये question है जिसमें अगर आप किसानों के साथ empathy या फिर English में बोलें और इसी कुछ चीजें हम आज के सेशन के बाद रिवाइस करके समझेंगे तो जो स्टूरेंट्स आज पहली बार ये सेशन या ही लेसन देख रहे हैं उनके लिए मैं ये स्लाइड दोबारा चला देता हूं इस स्लाइड में में इशन है लेट इस पर्फॉस कोड़ इस सेशन पर ये लेग आप कर दोचना सबसे दिफिकल्ट पार्ट आप का उपसी एक्शामिनेशन का नाही नहीं है सबसे difficult part UPSC examination का है उस knowledge को सही तरह से examination में apply करना या सही तरह से examination में लिखना so that the examiner gets how much you know and how much you understand from every topic और यही पर जादा तर students fail कर जाते हैं because हम लोगों को school में अच्छे से सिखाया नहीं जाता how to write an effective answer or to how to express yourself more effectively बस रटवाया जाता है there are very less number of students जिनको यह आठ अच्छे से आती है और इसलिए वो बहुत आसानी से examination clear कर लेते हैं so the answer of this series is simple to get you through to the most difficult part of UPSC examination चलिए आज का सवाल शुरू करते हैं the question says what do you mean by minimum support price so this is our first keyword सबसे पहले हमको keywords identify करने होते हैं यह मने last lesson में सीखा था how will MSP rescue farmers from low income trap MSP है so of course we are talking about farmers therefore farmers is not a keyword the keywords are minimum support price and low income trap यह दो हमारे keywords है यह third question था 2018 CSE GS3 में question number 3 question number 2 was connected directly with long term capital gain tax and budget announcements which was a very factual question इसलिए मैंने उस question को नहीं उठाया है more analytical questions are being taken up by me because वहाँ पर हम लोग differentiation create कर पाएंगे तो यहाँ पर हमने 2 keywords देखे पहला part answer का मांगता है what do you mean by MSP और second answer हमसे demand करता है how will MSP rescue farmers from low income trap it says how will MSP and not how does MSP rescue farmers from low income trap तो part 1 हमने सबसे पहले 2 parts में divide कर लिया answer जो हमने last video में भी किया था यह आप लोग अपने दिमाग में कर सकते हैं over a period of time अभी आप लोग paper में कर सकते हैं when you're starting with your prep of answer writing part 1 में हमने बताया what is MSP that is definition of MSP what is low income trap that is definition of the other keyword LIT and how MSP is important from Indian society and for Indian farmers so in the last session हमने यह देखा था that in the introduction you can write two things definition number 1 and number 2 the importance of the linkage that has been created linkage क्या है यह पर MSP किस तरह से farmers को low income trap से बचाता है मतलब farmers के welfare के लिए काम करता है importance of MSP for farmers welfare that is the importance part है तो हम लोग उसकी बात करेंगे यहां पर how is MSP important for farmers when it comes to taking him out of pulling him out of low income trap तो यह हमारा part 1 हो गया wherein we'll be talking about definition and importance part 2 हमारा हमेशा body होता है wherein we talk about the specific question that has been asked यहां पर क्या पूचा गया है? how will MSP rescue farmers from low income trap so you talk about number 1 how can MSP rescue farmers from low income trap low income trap or how does MSP rescue farmers from low income trap and what steps are still required in MSP to pull out people from low income trap because यहां पर लिखा है how will MSP rescue farmers therefore you have to talk about both how does MSP rescue farmers from low income trap and secondly how will or how can MSP in the future rescue farmers from low income trap what are the changes that are required in MSP that can help it as a policy measure to pull out farmers from low income trap okay तो यह दो पार्ट में हमने डिवाइट कर लिया अब हमने लास्ट सेशन में एक और चीज़ सीखी थी विच विच वज़ वज़ प्रिएटिंग डाइग्राम्स यह हम लोग ने एक नई चीज़ सीखी थी जो बहुत लोग सोसते हैं करने की but nobody is able to do it और very less people are able to do it pull it off on a regular basis तो यहां पर मैं एक और चीज़ बताना चाहूंगा कि डाइग्राम एक ही तरीके का नहीं बनाना है पूरे एक्जामिनेशन में इस वाज़ विच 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 वाज़ रेज़ वे सम स्टूरेंस ओवर कॉल कि सर एकि तरीके का डाइग्राम बनाना है या अलग-अलग टाइप के बनाने है you can create multiple types of diagrams चार पाँच तरीके के आप बना सकते हो और जिस भी question में जो fit better है वो आप डाल सकते हो आप डाल सकते हो आप आप ब्रिंग इन सम डाइवर सिटी था, so I have created another diagram, इसी तरह से आपको भी जादा से जादा diagrams practice करने हैं, even if you practice the diagrams that I am practicing, it will be enough for you, सबसे पहले हमने बताया, what are the reasons for low income trap, तो अगर हमें बताना है examiner को that we have understood and we know what are you talking about or what are you demanding from me, then you tell them कि सबसे पहले low income trap के reason क्या होते हैं और MSP उन reasons को कैसे resolve करता है, मतलब उन problems को which result in low income trap, ये चार problems हैं which result in low income trap, इन चार problems को किस तरह से MSP solve करता है, और नहीं करता है किसी एक problem को मान लीजे, इस problem को solve नहीं करता है, तो इस problem को MSP किस तरह से resolve कर सकता है in the future, why future has been taken, number one, because question में will दिया गया हुए, does नहीं दिया है, and secondly, because we always talk about an ideal situation or a situation which is perfect from administration point of view, if you are thinking like civil servants, जो आमने last class में discuss किया था, कि वे forward बताना होता है, therefore, यहां पर perfect ही होता है कि आप बताएं examiner को कि reason क्या है low income trap के, number one, MSP किस तरह से उन reasons को या उन problems को resolve करता है, और इन problems को resolve करने के बाद, क्या-क्या unresolved रहे जाती हैं issues, जिनको MSP future में resolve कर सकता है, बट किस तरह से कर सकता है, वो हम body में बताएंगे, तो यहां पर आपने इस diagram के through, अगर आप pause कर के भी देखें, without me explaining everything, तो आपको easily समझ आ जाएगा कि exactly, यह diagram क्या बताना चाहता है examiner को, and you will realize that the examiner does not need to go through the entire question to understand what you have understood or taken from the particular question, तो examiner को clarity मिल जाएगी और उसको आपको marks देने में आसानी होगी, तो यहां पर इस diagram को या इसके points को समझ लेते हैं, सबसे पहला point जो मैंने लिखा है, what is low income trap, मतलब क्या reasons की बज़ा से low income trap होता है, technically there are four reasons जिनकी बज़ा से low income trap होता है, अगर आपको नहीं पता हैं, तो भी आप simple तरीके से लिखेंगे, तो भी तीन से चार reasons आपकी आराम से निकलाएंगे, low income trap की definition आप समझेंगे, तो समझ आजाएगा की exactly क्या है, inefficient production method, सबसे पहले, low income trap में कोई इंसान या कोई farmer क्यों पहसता है, because the production method is inefficient, inefficient होगा production method, तो आप कितना भी effort मार लो, you will not be able to improve your income beyond a certain point, why? because आपने एक land लिया है, for example, this is one hectare, आपकी यहाँ पर production efficiency है, let's say 100 kg 1 hectare, per hectare, which is very low, आपके production system inefficient है, आपने एक और hectare खरीद लिया, एक और hectare खरीदने के लिए, आपको कुछ investment करना पड़ा, आपकी efficiency अब भी लो है, 100 per hectare, 100 kgs per hectare, तो यहाँ पर आपकी 200 होगाई, but because you have invested a lot in this new hectare plot of land, तो आप recover नहीं कर पाएंगे कभी भी, आपने इसको 4 hectare बना लिया, even then, you will not be able to recover your investment, because your production efficiency is very low, तो यह low income trap से निकलने के लिए, efficiency बढ़ानी ही पड़ेगी, there is no other way forward, पर-capita income lower than subsistence level, आपकी per capita income जो है, मतलब पर-person income जो है, वो उसके subsistence level से कम है, subsistence level से कम है, subsistence level वो level होता है, जहाँ पर उससे कम होगी, तो मतलब वो extreme poverty में चला गया, low income में चला गया, और वो उससे उपर नहीं आ पाता है, we will discuss how MSP resolves that issue, पर-capita income directly correlated with population growth, अब क्या होता है, जब इंसान थोला से जादा कमाना साट करता है, he starts thinking of things other than his work life, he starts thinking about our family, things so on and so forth, उससे क्योंदा है, population growth rate जितना होना चाहिए, उससे जादा होने लगता है, because उसको उतनी education नहीं है, he's just started earning above his subsistence level, उसकी वज़ा से, जैसे ही per capita income, जैसे ही per capita income उसकी इधर subsistence level के ऊपर आई, उसने population growth rate बढ़ानी शुरू की, और इसलिए because dependency starts increasing, so per capita income of the family starts going down, तो वो फिर से subsistence level के नीचे चला गया, and the fourth is scarcity of uncultivated arable land, uncultivated arable land मतलब, एक हेक्टेर से दो हेक्टेर, जैसे दो हेक्टेर से चार हेक्टेर बनाना है, but land ही available नहीं है, he is not able to increase his or her income, तो यह चार major reasons हैं, लो income trap के, which are purely based on your understanding of what can result in a farmer getting stuck in low income trap, second is what is the impact of MSP on resolving these four issues, यह जो चार reasons हैं को resolve करने के लिए MSP कैसे काम करता है, number one, इस से बात करते हैं, जो second point है हाँ पर-capital income raised above subsistence level, जब आप MSP के थुरू, पहले farmer को मिलता था 50 रूपे पर kilo market में, अभी उसको मिलता है MSP के थुरू, let's see 90 पर kg, तो आपने एकदम से उसकी पर-capital income raise कर दी, जब आपने पर-capital income raise कर दी तो वो subsistence level से उपर आ गया, तो यह वाला problem resolve हो गई, अब उसकी income better है, income better है तो production methods भी अपने आप inefficient से ज़्यादा efficient हो जाएंगे, जब उसके बास 4 hectare land होगा, तो उसकी पर-capital income भी ज़्यादा है, तो उसकी 4 hectare land को वो machinery से use करने लगेगा, रदर दन using his own hands, he will start using a tractor probably, और he will start hiring people for farming, तो उससे higher income से, reinvestment के थुरू production methods भी improve हो जाएंगे, second problem is also resolved, third problem is not resolved, and the fourth problem is not resolved, why? higher income, यहाँ पर what I wanted to say was this, higher income is not equal to control over population growth rate, income जादा होने के बाद भी, production methods better होने के बाद भी, it cannot be said, or there is no direct correlation between higher income and control over population growth rate, तो यह problem हमारी resolve नहीं हुई, and the fourth problem is uncultivated with arable land, यह भी हमारी problem resolved नहीं हुई, because redistribution of land has not taken place, तो हमने बता दिया कि MSP दो problems resolved कर देता है, दो problems resolved नहीं करता है, so unresolved issues are directly flowing from this, higher population growth rate pushes people back into low income trap, and redistribution of land not covered under MSP, तो यह दो चीज़े हमने बताया और हम इंको conclusion में वापस mention करेंगे, so we are creating a closed loop, जो loop मैंने last class में बताया था, तो इन दो points के तरू हमने बता दिया कि, कुछ चीज़ें हैं जो MSP करता है, और कुछ चीज़ें हैं जो MSP नहीं करता है, now let's start, after having discussed the diagram which summarizes actually the entire question, and therefore it makes it easier for the examiner to understand what you want to say, you start with the question, तो हम लोग दो तरीके से question को answer कर सकते हैं, first method is intro लिखें, फिर diagram डालें, और उसके बाद body, and then conclusion, and the second method is, diagram पहले डालें, फिर intro लिखें, फिर body, and finally comes your conclusion, okay, so these two methods can be followed, तो यहां पर हम लोग, मैंने लिखा है यह second method, यह इसको first ले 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 ते हैं, मैंने लिखा है first method में, but I personally recommend, the second method मुझे यह जादा पसंद है, because इससे clarity थोड़ी और भी जादा हो जाती है, because when you write the introduction, the examiner gets into the groove of understanding, what you want to say, okay, तो introduction में, as I had mentioned, we are going to write two things, meaning or definition of MSP, as well as low income trap, and then the importance, तो यहाँ पर हमने सबसे बहले meaning लिख दिया, minimum support price is the price of an agricultural produce, determined by government of India, it is the price at which government directly purchases from the farmers, इसको और छोटा भी कर सकते हो आप, MSP is the price of an agricultural produce, determined by the government, at which it is directly purchased from the farmers, MSP fulfills multiple objectives, यहाँ पर हमने importance बता दी MSP की, fair price to farmer in case of sharp fall in market price, using MSP procured grains for PDS distribution, अगर आप MSP की original purpose देखोगे, तो आपको यही दो purpose दिखेंगे, सबसे पहले farmer को fair price देना, और दूसरा, जो आपने farmer से, खिसान से खरीदा है, MSP बे, उसको PDS distribution के थूद दिस्टिबूट करना, in order to ensure food security in the nation, ओके, these two are original purposes of MSP, यह समझना बहुत जरूर है, MSP for agriculture produce is recommended by CACP, यह मैंने कुछ additional information बताई हुई है, if you want, you can write it, if you want, you can also skip it, depends कि आप कितना लंबा आंसर लिखना चाहते हैं, और आप mention कर सकते हैं, just to flaunt your knowledge, now this is also a dilemma which a lot of students face, यह dilemma बहुत सारे students face करते हैं, जिसमें students ask me, and back in my days, I also faced the similar problems, कि क्या लिखें और क्या ना लिखें, आपको बहुत सारी चीज़े पता हैं, MSP के बारे में, आपको बहुत सारी चीज़े पता हैं, low income trap के बारे में, A2 plus FL पता है, C2 पता है, minimum support price के बारे में, CACP recommend करता है, Government of India decide करती है, and there might be a lot of other things, which you must be aware about, when you read on MSP, सब कुछ नहीं लिखना है, you have to write things, only the things which are important, for the particular question, यह आप इडिटिफाइ कर पाएंगे, आसानी से, when you create a diagram, diagram create करने से, इडिटिफाइ हो जाता है, कि important क्या है, और unimportant क्या है, because your purpose is not to flaunt your knowledge, your purpose is simple to get maximum marks, अगर आप थोड़ा सा भी question से deviate होते हैं, तो examiner आपके number काट लेता है, या फिर examiner सोचता है, इसको पता नहीं है, exactly question क्या demand कर रहा है, and that's why he is writing whatever he knows, you don't have to write whatever you know, you have to write what the examiner needs from you, or demands from you, तो यहाँ पर A2 प्लस F1 और C2 की बारे में, थोड़ा सा mention कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने थोड़ा डीटेल में बताया है, आपको explain भी कर देता हूँ, कि exactly A2 प्लस F1 और C2 क्या है, C2 was the method of identifying the MSP, which was given by MS, Dr. MS Swaminathan, and A2 प्लस F1 is the method, which has been adopted by Finance Ministry, तो यह वाला method यूज होता है, MSP आइड़िफाय करने में, and C2 is the method which is given by Dr. MS Swaminathan, as his recommendations. A2 का मतलब होता है, all paid out cost directly incurred by the farmer, जो भी farmer ने, जो भी किसान ने cost incurred की हैं, seeds पे, fertilizer पे, pesticide पे, lease किया है land tos के उपर, fuel पे, irrigation पे, वो सारा हो गया, उसका A2, and FL is imputed value of unpaid family labor, FL is family labor, तो जो family labor है, unpaid मानी जाती है, मान लीजे, चार लोग काम कर रहे हैं, एक particular farm पे, चारो family members हैं, तो चारों की जो imputed value होगी, उनकी labor की, वो आड़ करती जाएगी, C2 थोड़ा जादा comprehensive है, because इसमें rentals, interest forgone on owned land, fixed capital and fixed capital assets, rent किया है, या rent पे दिया है, interest जो आपने forgone किया, अगर आपका land अपना है, क्योंकि याँ पे खाली leased in land है, owned land नहीं है, और भी fixed capital assets, जो भी आपके पास हैं, अगर वो आप rent पे दे देते, तो आपको कुछ ना कुछ फायदा होता, तो वो cost भी यहाँ पर inlut की जाती है, more comprehensive in nature, but presently A2 plus FLA is followed, now all these things, you must have gotten idea कि, यह सारी चीजें, हमारे question के लिए जादा relevant नहीं है, but मैंने आपको बताया, just for knowledge sake, and also to help you understand कि, क्या लिखना है और क्या नहीं लिखना है, यह चीजें नहीं लिखनी है, मिस आउट कर देंगे, तो भी फरक नहीं पड़ेगा, यहाँ पर आप MSP के साथ साथ, यहाँ पर आप MSP के साथ साथ, low income trap की definition भी लिख सकते हैं, मैंने mention नहीं किया, low income trap और MSP दोनों की definition, और दोनों की importance आप बता सकते हैं, if you have the space, ठीक है, तो हमने introduction में यह कवर किया, अब हमाई body पे, body पे क्या कर हम कवर करेंगे, हम पहले बताएंगे, कि MSP किस तरह से farmers को rescue करता है, low income trap में से, and second part, body के second part में बताएंगे, कि क्या steps और चाहिएं, हमको the steps which are required, which can help MSP rescue farmers from low income trap, ठीक है, तो हमने यहाँ पर पताया है कि rescue MSP किस तरह से करता है, number one, minimum guaranteed price to farmers, farmers को एक minimum guaranteed price provide करता है MSP, which acts as a safeguard against price fluctuations, so these are all keywords which you need to write, against price fluctuations and market imperfections, the farmer is thus protected from getting into low income trap, अब ये एक बहुत important चीज है, जो बहुत धीरे धीरे लोगों को समझ में आती है, हर एक point के बाद, हर एक point के बाद, आपको वापस question पे जाना है, और बताना है कि आपका ही जो point है, how is it answering, actually answering the question that was raised in the question itself, question में क्या पूछा था, how will MSP get farmers out of low income trap, तो आपने बताया MSP XYZ करता है, MSP number one आपने बताया कि minimum guaranteed price बताता है, देता है farmers को, जिससे की farmer को कुछ safe guard मिलती है, against price fluctuations, ब्ला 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 और उससे वो low income trap से बाहर आता है, तो अगर हम इसको diagrammatic format में बनाएं, तो बहुत आसानी से बने गए, और बहुत easy और बहुत अच्छा होगा, सबसे पहले question में बूछा, MSP का relation with low income trap, किस तरह से farmer को low income trap से MSP बाहर निकालेगा, आपने बताया, MSP में कुछ चीजे होती हैं, सबसे पहले minimum guaranteed price to farmer, और ये minimum guaranteed price आपने link किया, कि low income trap को resolve करता है, ऐसे आपने दूसरा बताया, इसकी विज़ासे वो low income trap से बाहर निकलेगा, तो आप जो भी point बताएंगे, उस point को examiner जो चाहता है, examiner चाहता है कि ये link create हो, अगर हम इसको इस तरह से देखें, तो examiner चाहता है कि link of 1 and 2 should be created, और आप बताएंगे कि ये 3 है अगर, तो 3, 2 से किस तरह से connected है, 4, किस तरह से 2 से connected है, because examiner को चाहिए 1 और 2 के बीच में connection, simple, तो हमने बताया सबसे पहले कि price acts as a minimum guaranteed price to the farmers, second हमने बताया, it incentivizes farmers to produce more as they are guaranteed and assured market for their produce, farmer को पताया कि मैं इतना बनाऊंगा तो big जाएगा, सर्कार तो खरीद लेगी MSP के तरह, therefore, he is incentivized to produce more and more, जादा बनाएगा, तो income जादा होगी, income जादा होगी तो उसकी low income trap से बाहर निकलेगा, third है, MSP is regularly indexed to inflation and cost of farmers produce, जब वो regularly farmer, जो भी किसान की cost है, उससे indexed है, तो क्या होगा, MSP relevant रहेगा, ऐसा नहीं कि आज market में, गेहू का price तो है, 100 रुपे पर kilo, but MSP कितना मिल रहा है, उसको 10 रुपे पर kilo, because यहाँ पर indexation to inflation, indexation to cost of farmers produce, वो सब नहीं हुआ है, तो यह ensure करता है कि जो भी MSP मिल रहा है, वो actual में, it stays relevant for the farmer, and farmer feels की MSP उसको जो मिल रहा है, वो सही मिल रहा है, गलत नहीं मिल रहा है, यहाँ पर भी देखिये, मैंने link किया है, thus keeping them out of low income trap, this is very important, अब कहाँ पर MSP fail कर जाता है, और actually होना क्या चाहिए, या फिर क्या additional steps लिए जा सकते हैं, so that MSP can in the future, take out farmer from low income trap, हमने introduction में देखा था, तो हम की बताया था, कि हम does बताएंगे, another same time will बताएंगे, how will MSP take out farmer from low income trap, तो additional steps क्या क्या चाहिए, these can actually make a change in your answer, आपके answer को निखार सकता है, so यहाँ पर जो हमारा multi-dimensionality का concept है, वो यहाँ पर हमारा use हो जाएगा, क्योंकि हम multiple dimensions use करेंगे, सबसे पहले हमने यहाँ पर geographical उठाया, diversification उठाया, insurance उठाया, financial, financial inclusion उठाया, which is also financial, तो हमने दो major dimensions उठा ली यहाँ पर, तो अगर हम syllabus देखें, historical कुछ नहीं मिला हमको, ठीक है, geographical हमने ले लिया, social कुछ जादा MSP प्रोवाइड नहीं करता है, social and cultural, उसके बाद हमने, financial मतलब economic ले लिया, political या फिर polity constitution से connected, कुछ पताने की ज़रुद नहीं है, not very important, because futurist में जा रहे हैं हम लोग, उसके बाद हम लोगों ने economic ले लिया, ethical वगेरा, इसमें नहीं discuss करेंगे, तो हमने additional steps के थुरू, कुछ नई dimensions खोल दी आपर, number one is MSP in allied crops, अब MSP allied crops में अगर देने लगें, तो उससे क्या होगा, diversification होगा, उससे क्या होगा, income भढ़ेगी farmer की, और उससे income trap, low income trap नहीं होगा, तो यह हमने एक chain create करी, कि allied crops में अगर MSP allowed हो जाए, तो diversification होगा, which is also beneficial for the country as a whole, sustainability के लिए अच्छा है, farmer की income भी बढ़ेगी, और उससे income trap भी नहीं होगा, farmer की income क्यों बढ़ेगी, because multiple crops वो अपने एक ही, खेथ में उगा सकता है, अलग-अलग time पर उगा सकता है, तो पूरे साल भी काम करेगा, और एक ही time पे, अगर कोई एक virus आता है, कोई एक fungus आता है, कुछ भी unpredictability आता है farming में, all the crops are not destroyed, उसकी income कुछ ना कुछ, vulnerability कम होती है, Second point is that MSP needs to be according to local geographical and socio-economic conditions, locally, जिससे की वो socio-economic conditions को भी ध्यान में रख सके, for example, if you go to hilly areas, वहां पर cost of production जादा होती है, for the farmer, why? Because land is small, land is small, बड़ा लेना और बड़ा लेना और बड़ा लेना पॉसिबल ही नहीं होता है, because you are staying in a hilly area, Secondly, वहां पर cost of production is high, why? Because fertilizers की availability कम है, Similarly, cost of transport is high, cost of transport is high, तो ये सारी चीजों की वज़ा से, the cost of production is high, so local socio-economic conditions need to be taken care of, जिससे की ज़्यादा sustainable और regular income farmers को मिलती रहे हैं, Third and fourth point are very important, ये financial point of view से हैं, Third point says कि insurance अगर नहीं है farmer के पास, तो वो low income trap में फसा रहता है, In many situations, insurance provides support in case of unpredictabilities, और इंडिया में आपने देखा है, हर साल कुछ ना कुछ unpredictability, कुछ ना कुछ vulnerability, कुछ ना कुछ disaster होता ही है, so farmers stay in that low income trap, because they don't have access to insurance, और इसका solution क्या है, कि MSP को पधानमंतरी फसल भीमा योजना से integrate कर जाए है, for example, how can you integrate it, जैसे ही आपके पास कोई farmer आया, MSP का produce बेचने के लिए, आपने उसको बोला, that if you do not have, have not registered with पधानमंतरी फसल भीमा योजना, आपकी MSP accept नहीं होगी, so that is a way of integrating MSP with other schemes, which are already running well, and which can even do better, Similarly, MSP को financial inclusion के साथ भी integrate किया जा सकता है, जिससे की non-institutional loans कम हो जाएं, which are a major reason for low income trap, अभी ये किस तरह से होता है, for example, this is a farmer, Jan में इसने sow किया, Jan is the sowing season, and let's say April is the harvest season, तो यहांपर चार महीने का gap है, and when he goes to the market and sells it, उसमें एक महीना और लगता है, so money comes in by May, money यहांपर आया, Jan से लेके May तक जो time है, ये time में अपनी consumption needs के लिए भी, number one, and secondly, for investment needs, या working capital needs अगर उसको बोलें, कि जो भी उसके farming activity है, जो भी किसान करता है, उस सारे काम को करने के लिए, फर्टिलाइजर लेने के लिए, पानी के लिए, बिजली के लिए, जो भी सारे investment करना है, tractor के fuel के लिए, वो सारे उसको अपनी जेब से ही करना है, because he gets all the money together in May, तो इन चीज़ों के लिए, normally farmers rely on non-institutional loans, normally non-institutional loans are more expensive, more comfortable, more flexible बड़े, the same time more expensive, यहां पर 40-50% तक भी interest जाता है, ठीक है, इसकी वज़ा से farmer हमेशा low income trap में फसार रह जाता है, because यहां पर जो भी उसने कामाया, उसमें से major income उसकी loan चुकाने में चली जाती है, so it's very important कि MSP को financial inclusion के साथ integrate किया जाए, so that over a period of time, these non-institutional loans can be converted to institutional loans, institutional loans जो की बहुत सस्ता है, 7% और कुछ केसिस में 4% तक भी interest rate गया है, which is very very low, so this can be mentioned as a futuristic goal in order to make MSP a success, or make MSP contribute towards pulling farmer out of low income trap, अब हम आगे conclusion पे, conclusion में हम लोग loop बनाएंगे, जैसे हमने last class में सीखा था, की loop बनाते हैं, यह point A है, point B है, इन दोनों को साथ में लेकर आना है, अब इन दोनों को साथ में लाने के लिए, point A में हम ने बताया था, that there are two things which are resolved by MSP, in order to pull farmers out of low income trap, and there are two more points which are not resolved by MSP, उन दो points को यहां पर हम resolve कर वाएंगे, number one was land reforms, redistribution of land is not a part of MSP, but it can be integrated with MSP, in order to ensure that farmers get more and more land, and second was, second is privatization of MSP through contract farming, यह बोलता है, that this point says, and this is a very important point, इस प्रोड़ा detail में भी डाल सकते हैं, MSP क्या है, MSP is a price at which, the government says that we will buy from you, so it is a pre-datamined price, at which the government says that we will buy from the farmer, now what is contract farming, contract farming में, instead of government, you have a private agency, you have a private agency, which goes to the farmer and says, we will buy directly from you, at a pre-datamined price, provided that you give us certain quality, आप एक certain particular quality, और quantity हम को provide कर दीजे, हम आपको उतना पैसा देंगे, जितना आपी डेटमाइन कर लेंगे, पहले ही, तो, why should the government be a part of this entire process, why not private institutions, अब प्राइवेट कंपनी आएगी, तो साथ में आपका argument होगा, कि exploitation भी होगा, exploitation comes together with the private sector, this is where the government can come in, and government can regulate it and ensure, कि यह exploitation ना हो, यह exploitation ना हो, private sector works for the benefit of the farmer and at the same time for the benefit of itself which can happen without exploitation तो किसी ना किसी गर्विलेटरी इस्टिशिशन के थू या किसी और प्रोसेस के थू इस एक्प्रोसेशन को हटाई आ सकता है so this can be mentioned that privatization of MSP can be done because internationally that has been done and then you can conclude by saying that MSP cannot work alone in order to pull farmers out of low income trap that means it is not a panacea for higher income of Indian farmers कुछ और बहुत सारी schemes है जिनको इंटेग्रेट करके MSP के साथ साथ में farmers can be pulled out of poverty and low income trap I hope you have understood अब हमने यहां पर जो मैने स्टार्टिं में पताया था कि हम डिस्कस करेंगे हमने यहां पर कुछ नहीं चीजे भी देखी है और कुछ लास्ट लेसन वाली चीजे भी रिपीट किये नबर वन, multi-dimensionality multi-dimensionality was there in last lesson also and it is there in this lesson also कुछ questions में जादा होगी कुछ questions में कम होगी that always varies depending upon the question but you have to keep it in mind that you check or you check the checklist of multi-dimensionality MD अगर आपने checklist एक बनाई है तो उसको uncheck करना जरूर है second is diagram in every question last में भी हमने diagram लिया था इस question में भी हमने diagram लिया है that is another checklist that we have created और इसको check करना जरूरी है these are the two new things that I have introduced in this particular question thinking like a civil servant and thinking like a point of discussion तो आपको बहुत सारे coachings वाले बताते हैं कि आपको civil servant की तरह सोचना जरूरी है बट यह नहीं बताते किस तरह से किया जाए अब administrator का काम क्या है administrator का major काम जो होता है the administrator's major job is to implement policies on the ground जो भी हमारे parliament ने जो भी हमारे politicians ने the elected politicians have decided they have to be implemented for the benefit और for the welfare of people of this nation यह ensure करना है कि इसका implementation जादा से जादा effective हो ओके so when you are an administrator you are always thinking about effective implementation of some of the other policy जिस तरह से MSP आता है तो MSP आप किस तरह से जादा से जादा effectively implement कर सकते है technology आ गई आप technology उसका सकते है financial inclusion मतलब finances को improve कर सकते है उसके साथ साथ you can make some policy changes APMC जैसे remove हो रहे है so there are a lot of things that can be done by the administrator also administrator की तरह जब आप सोच रहे हैं तो आप हमेशा सोच रहे हैं कि implement किस तरह से अगर मैं होता तो इस policy को implement किस तरह से करता and the next point is कि आपको जो भी point of discussion है उसके central theme के बारे में भी सोचना है जो भी यहां के farmer है अब अगर हम administrator का diagram phase से देखें administrator ने क्या करना था implement करना था policy को implement करना था with the purpose that the farmer is benefited यहाँ पर policy क्या है MSP MSP को implement करता है with the final purpose की farmer को जादा से जादा फायदा हो जादा जादा असानी हो अपनी जिंदगी जीने में तो administrator भी हमेशा farmer के बारे में सबसे पहले सोच रहा है लोगों के बारे में सबसे पहले सोच रहा है तो आपको खाली administrator के तरीके से नहीं सोचना है आपको farmer के दरीगे से भी सोचना है फिर क्या होगा ये reverse हो जाएगा और आपका जो purpose है implement कराने का वो खाली administrator के जरीए से नहीं होगा वो at the same time it'll also be from the point of view of farmer. Farmer को क्या-क्या problems हो रही है तो हमको अपनी implement policies में क्या changes करने चाहिए so that he's finally affected positively or impacted positively through those implementations तो ये आपको ध्यान रखना है ये हमने दो नई चीज़े आज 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 कर ली thinking from the point of view of administrator and thinking or putting yourself for being empathetic towards the point of discussion central theme of the question which is farmer in this case तो हमने चार चेक्लिस में चार पॉइंस डाल दिए पहले हमारे पास दो पॉइंस ते हमने okay so in every question that you solve in your practice or even even in your final answer you have to check all these checklists all these points of the checklist हर question में आप देखेंगे की okay ये हुआ multi-dimensionality हुआ के नहीं हुआ हो कया तागराम हुआ के नहीं हुआ अद्मिनिस्टेटर की दरा सोच एम्पथेटिक हुआ या नहीं हुआ similarly we will create some more checkpoints हम कुछ और checkpoints भी बनाएंगे and we will finally create a standard operating procedure SOP बनाएंगे जिसके थूँ we will be able to understand की हमको हर आंसर में structure एक पर्टिकुलर method और एक पर्टिकुलर standardization किस तरह से create करना है so that the examiner understands how we think and the examiner appreciates it and gives us more and more marks okay so this was all about this particular lesson if you liked it do not forget to subscribe to the channel and also press the bell icon so that every week when I come out with the video you get keep getting notifications एक चीज़ आपको नही करनी है आज you must have you must have been active on social media platforms like Facebook or Instagram or Quora or any other platform if you like this video and if you like whatever I am doing for solving the most difficult portion of UPSC do share it on your platform जिससे की जादा से जादा लोग इसको देखें और इस पर अपना feedback दे सकें कि क्या हम जो हम कर रहे हैं क्या वो useful है उसमें कुछ problems है उसमें कुछ नया है या क्या सही में जो selected students हैं वो ऐसी policies या ऐसे methods यूस कर रहे हैं जिससे की students को फायदा हुआ या उनको फायदा हुआ in getting selected or not we'll get all those feedbacks only when we circulate it we process it and circulate it among our friends as well as among selected students okay so do not forget to share it on your social media platforms so we will meet next week probably Saturday or Sunday next and I'll try and cover one or two more topics in the next week's class till then all the very best keep preparing take care